हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। तो आज की इस क्लास में हम इंडिया जीके के टॉप 50 क्वेश्चन करने जा रहे हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। सबसे पहला प्रश्न है, बजट को किस सूची में रखा गया है? तो बजट को रखा गया है दोस्तों समवर्ती सूची के अंतर्गत। समवर्ती सूची ऐसी सूची होती है जिसके अंतर्गत राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों ही कानून बना सकती है। भारत में सर्वाधिक दूसरी बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो दूसरे नंबर पर बोले जाने वाली सर्वाधिक भाषा भारत के अंदर है वो है बांग्ला भाषा। कौन सी? बांग्ला भाषा। आधुनिक युग का तुलसी किसे कहा जाता है? आधुनिक युग का तुलसी कहा जाता है मैथिली शरण गुप्त को। आधुनिक युग की मीरा के नाम से किसे जाना जाता है? तो आधुनिक युग की जो मीरा है दोस्तों वो स्थान प्राप्त है महादेवी वर्मा को। सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर स्थित है? सरदार सरोवर परियोजना जो है वो नर्मदा नदी के ऊपर स्थित है। उसके बाद मानव राष्ट्रीय उद्-, मानस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? मानस राष्ट्रीय उद्यान स्थित है दोस्तों असम के अंदर। स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? तो स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन तैयार किया गया था पिंगली वेंकैया के द्वारा। किसके द्वारा? पिंगली वेंकैया के द्वारा। भारत के राष्ट्रीय गीत के गायन की अवधि है, तो ये है दोस्तों पैंसठ सेकंड राष्ट्रीय गीत की। अगर राष्ट्रीय गान की बात हो तो ये कितनी अवधि हो जाएगी? 52 सेकंड। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम सर्वप्रथम कब और कहाँ गाया गया था? तो ये अठारह सौ छियानवे के अंतर्गत अंदर कलकत्ता के अंदर गाया गया था। भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में कितने शेर दिखाई देते हैं? देखिए राष्ट्रीय प्रतीक के अंदर जो है इधर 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 और इधर चार शेर है, लेकिन जो दिखाई देते हैं वो तीन ही देते हैं, एक जो है वो पीछे छुप जाता है। अगर आपसे पूछे शेर कितने हैं तो चार है, लेकिन दिखाई कितने देते हैं? तीन। अब कौन सा कैलेंडर दुनिया भर में सर्वमान्य है? तो ग्रेगोरियन जो कैलेंडर है वो दुनिया भर के अंदर सर्वमान्य है। हमारे राष्ट्रीय कैलेंडर की पहली तिथि ग्रेगोरियन कैलेंडर की किस तिथि के अनुरूप है? तो हमारे राष्ट्रीय कैलेंडर की जो पहली तिथि है वो 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन के अनुरूप है। बाघ से पूर्व भारत का राष्ट्रीय पशु क्या था? तो देखिए अभी जो है वो बाघ है और उससे पहले क्या था? सिंह। सिंह यानी शेर पहले राष्ट्रीय पशु था। स्टैचू ऑफ यूनिटी प्रतिमा का डिजाइन किसने तैयार किया? तो ये तैयार किया गया राम सुतार के द्वारा। स्टैचू ऑफ यूनिटी बनाने में कितना खर्चा आया है? स्टैचू ऑफ यूनिटी बनाने में दोस्तों उनतीस सौ नवासी करोड़ रुपए का खर्च आया है और ये कहाँ पर है? गुजरात के अंदर। सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति। किस पौधे की पत्ती में जड़ पाई जाती है? पत्ती के अंदर जड़ पाई जाती है दोस्तों ब्रायोफाइलम के। किसके? ब्रायोफाइलम के।
किस एक्सप्रेसवे का नाम बदलकर अटल पथ रख दिया गया है? तो किसका रख दिया गया है? बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का नाम बदलकर अटल पथ रख दिया गया है। अटल नगर किसकी राजधानी है? अटल नगर राजधानी दोस्तों अभी बनी नहीं है। देखिए छत्तीसगढ़ की जो राजधानी है रायपुर, उस पर चर्चा चल रही है, जिसका कि नाम बदलकर क्या रखा जाएगा, अटल नगर बनाने पर उसे विचार किया जा रहा है। गोरखपुर एयरपोर्ट का नया नाम क्या रखा गया है? तो गोरखपुर एयरपोर्ट का नाम रखा गया है महायोगी गोरखनाथ एयरपोर्ट, महायोगी गोरखनाथ एयरपोर्ट। अहमदाबाद का नया नाम क्या होगा दोस्तों? तो ये होगा कर्णावती। नया नाम क्या होगा? कर्णावती। साबरमती घाट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? साबरमती घाट का नाम बदलकर रखा गया अटल घाट। हाल ही में कांडला बंदरगाह का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो ये रखा गया है दीनदयाल बंदरगाह, कांडला बंदरगाह, दीनदयाल बंदरगाह। हजरतगंज चौराहा लखनऊ के अंदर जो स्थित है उसका नाम क्या रखा गया है? तो ये रखा गया है दोस्तों अटल चौक। क्या रखा गया? अटल चौक। व्हीलर द्वीप का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप। घरेलू उपयोग में पाए जाने वाले चीनी में क्या पाया जाता है? तो उसके अंदर पाया जाता है सुक्रोज। क्या पाया जाता है? सुक्रोज। जापानी संसद को किस नाम से जाना जाता है? डाइट के नाम से जाना जाता है जापानी संसद को। थोरियम का सबसे बड़ा भंडार कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों भारत के अंदर, थोरियम का सबसे बड़ा भंडार। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? पेरिस के अंदर यूनेस्को का मुख्यालय। मिनी ताजमहल किसे कहा जाता है? बीबी का मकबरा को कहा जाता है दोस्तों। ये औरंगजेब की बीबी की कब्र थी। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम कहाँ से लिया गया है? तो ये आनंद मठ से लिया गया है। भारत के किस राज्य में सर्वाधिक वर्षा होती है? मेघालय के अंदर भारत में सर्वाधिक वर्षा होती है। बचपन बचाओ आंदोलन के संस्थापक कौन हैं? तो ये है दोस्तों कैलाश सत्यार्थी, बचपन बचाओ आंदोलन के संस्थापक। कोल्ट ने किसका आविष्कार किया था? कोल्ट के द्वारा आविष्कार किया गया था रिवॉल्वर का। अंडमान निकोबार की राजधानी है, अंडमान निकोबार की राजधानी है दोस्तों पोर्ट ब्लेयर। किस नदी पर सरदार सरोवर बांध बनाया गया? तो सरदार सरोवर बांध बनाया गया नर्मदा नदी के ऊपर। वंदे मातरम गीत किस पुस्तक से लिया गया? तो ये लिया गया है आनंद मठ से। कहाँ से? आनंद मठ से। किस ग्रह के सर्वाधिक उपग्रह है? तो शनि जो ग्रह है उसके सबसे अधिक उपग्रह है। भारत में कौन सी जनजाति सर्वाधिक पाई जाती है? गोंड जनजाति है जो भारत के अंदर सर्वाधिक पाई जाती है। मुगल सराय रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो ये रखा गया पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है अफ्रीका। सार्क का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? सार्क का मुख्यालय स्थित है दोस्तों काठमांडू के अंदर। कहाँ पर? काठमांडू के अंदर। त्वचा की सबसे बाहरी परत क्या होती है? त्वचा की सबसे बाहरी परत कहलाती है एपिडर्मिस।
उसके बाद है दोस्तों, एलोरा की गुफाएं किस राज्य में है? तो महाराष्ट्र के अंदर है एलोरा की गुफाएं। सबसे बड़ा टापू कौन सा है विश्व का? तो ये है हमारा ग्रीनलैंड। भारत में लिग्नाइट का खनन कहाँ पर होता है? लिग्नाइट का खनन होता है दोस्तों नेवेली के अंदर। काबुल में किसका मकबरा स्थित है? बाबर का मकबरा काबुल के अंदर है। अकबर का मकबरा कहाँ पर स्थित है? अकबर का मकबरा जो है वो सिकंदरा के अंदर स्थित है। जिंदा पीर किसे कहा जाता है? तो औरंगजेब को दोस्तों, जो कि मुगल शासक था, जिंदा पीर कहा जाता है। दीन ए इलाही धर्म स्वीकार करने वाला प्रथम एवं अंतिम हिंदू कौन था? तो ये थे दोस्तों बीरबल, जिसने कि दीन ए इलाही धर्म को एक्सेप्ट किया था। प्रथम भारतीय फिल्म कौन सी है? तो प्रथम भारतीय फिल्म है राजा हरिश्चंद्र। तो ये 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे दोस्तों इंडिया जीके के, जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते।